हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग कल सीए इंटर गुरुप वन अकाउंट्स का पेपर हो गया और कल सारे बच्चे नाजते गाते जूमते घर वापीस आए मुझे बहुत मैसेजिस आए सर थेंक्यू सर थेंक्यू सारा पेपर सेम आया मैं इस लेवल का पेपर एक्सपेक्टी नहीं करता जिस लेवल का पेपर दे दिया इन्होंने कल तो बाक्य में बच्चों का दिन था कट, कॉपी, पेस्ट, मतलब हमें आपका पेपर देख रहा था अभी, तो पहला कोशन दो चलो AES में से आता ही है, हमें पता ही है, जैसे मैंने दूसरा कोशन देखा अभी, डिपेंडेंट ब्रांच का कोशन आ गया, स्टार्टिंग के पांच में से, मतलब तीसरा कोशन है श सिंग वाला कोशन, अच्छा जी, इंशरेंस क्लेम का, वही दो साल का ट्रेडिंग अगाउंट वाला कोशन, अच्छा जी, कैश फ्लो का तो खेर, कोशन ही कट कॉपी, पेस्ट है, बिल्कुल जिटो, वही जो अपना, मैं आपको May 2001 का कोशन कराता हूं हमेशा, जिसमें सार पारे ट्रांजेक्शन होते हैं, एक्स्टोर्नली वाले, लॉसूट वाला पॉइंट काम आ गया आपके इस क्वेशन में, अच्छा, उसके बाद, ये आपका डिवेंचर का कोशन आ गया, डिवेंचर के बाद, इंटर सस्पेंस, सेम, मतलब मैं देख रहा था इस पेपर को मुझे लगा मैं इसमें बच्चों के साथ डिसकस करूं तो क्या करूं, ये तो सारा आपकी बुक में ही है, बोलर शेर का कोशन, डिपार्टमेंटल में मैंनेजरियल रेमोनेरेशन, कमिशन वाला कोशन, फिर ये कोशन दे दिया आपको मैंनेजरियल रेमोनेरेशन का, करता हूं सारे बच्चों के बहुत अच्छे नंबर आएंगे और बेस्ट आफ लॉक और बेस्ट विशिस पॉर रिमेनिंग पेपर मन लगा के अब काम मुश्किल नहीं है अकाउंट्स ने काम कर दिया आपके पूरे गुरुप के अंदर और जो बच्चे बहुत गुरुप तेरे उनको इस पेपर की बहुत है बिलेगी दोनों गुरुप को निकालने में स्कोरिंग के अंदर और जिन बच्चों का एक गुरुप है वह आप यह मानू बस आपको मिनको लगता है कि बाकी के तीन पेपर में पासिंग माक्सी चाहिए यह निकाल देगा पूरा